हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आज फिर एक नया चैप्टर हम शुरू करते हैं। ये हमारा नागरिक शास्त्र का चैप्टर है, चैप्टर नंबर टू, संघवाद। ठीक, अगला प्रश्न पूछ रहा है, स्थानीय सरकारों के महत्व का वर्णन करिए। स्थानीय सरकार, उनका क्या महत्व है हमारे देश के शासन में या देश के विकास में स्थानीय सरकारों का क्या महत्व है, उसका हमें वर्णन करना है। तो सबसे पहले तो स्थानीय सरकारें होती क्या हैं भाई? राज्य सरकार समझ में आती है, केंद्र सरकार समझ में आती है, स्थानीय सरकार कौन सी होती है? तो स्थानीय सरकार आपकी होती है जो पंचायत सरकार है या जो आपके पंचा ये महापौर चुने जाते हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं? स्थानीय सरकार बोलते हैं। ठीक, ये कब आई थी? उन्नीस सौ बानवे में आई थी। ठीक है, इनका महत्व बताना है भाई, ये क्यों ज़रूरी है। अगर उन्नीस सौ बानवे में इन्हें लाया गया तो क्यों लाया गया? क्या केंद्र और राज्य पर ही काम नहीं चल रहा था? जो एक और सरकार हमने जोड़ दी, स्थानीय सरकार, क्या महत्व है आखिर इसका विकास में या भारत के लिए यह क्यों ज़रूरी है? ठीक है, चलो हर तरीके से पूछा जा सकता है। देखो, जब केंद्र और राज्य सरकारों से शक्तियां लेकर स्थानीय सरकारों को दी जाती हैं तो इसे सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते हैं। इसमें तीसरे स्तर को स्थानीय शासन कहा जाता है। स्थानीय शासन का महत्व निम्नलिखित है। अब देखिए, एक एक यहाँ पर बात आई, एक शब्द आया है विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण, ठीक है। <clears throat> देखिए, केंद्र के पास कुछ विषय थे, राज्य के पास कुछ विषय थे, दोनों अपने अपने विषयों पर नियम बना रहे थे। इतना तो संविधान ने हमारे लिए कर दिया जब संविधान हमारे पास में आया 1950 में। लेकिन जो यूपी, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं उदाहरण लूँ, यूपी राज्य, यूपी की सरकार नियम बना रही है, ठीक है, लेकिन यूपी में कितने सारे गांव हैं, हर गांव की समस्या अलग है। किसी गांव में अगर हम पूर्वांचल के गांव देखें तो वहाँ की समस्या अलग, अगर हम पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गांव देखें तो वहाँ की समस्या अलग, यानी हर गांव की अपनी अलग समस्या है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी जो आपके, जो आपका गांव होगा उसकी समस्या और जो आपके मित्र का गांव होगा, भले ही दोनों लगे लगे होंगे या थोड़े 10 15 20 30 किलोमीटर पर होंगे, लेकिन समस्याएं दोनों की अलग-अलग होंगी। आपके यहाँ पर कुछ अलग संसाधन होंगे, उनके यहाँ पर कुछ अलग संसाधन होंगे। तो होता क्या था कि न राज्य स्तर पर इनकी समस्याएं पहुँच पाती थीं इन लोगों की, और न केंद्र स्तर पर इनकी समस्याएं पहुँच पाती थीं। क्यों? क्योंकि एक विधायक आपका चुना गया, अब वो विधायक क्या-क्या कहाँ-कहाँ से निकल के लेकर आएगा परेशानियाँ, नहीं पहुँचा पाता था। तो जो स्थानीय स्तर है वहाँ पे समस्याओं का निपटारन नहीं हो पाता था। और मैंने सबसे पहले ही बताया था कि जब तक आप गांव की समस्याओं का समाधान नहीं करेंगे तब तक आपका भारत देश विकसित नहीं कर सकता, क्योंकि गांधी जी ने ही कहा था कि जो भारत की आत्मा है वह कहाँ बसती है, गांवों में। और जब तक आप आत्मा की समस्या का समाधान नहीं कर लेंगे तब तक आप पूरे भारत देश की समस्या का समाधान कैसे करेंगे। तो इसी बात को सोचते हुए यह महसूस किया गया कि स्थानीय स्तर पर भी एक ऐसी सरकार होनी चाहिए जिससे हर गांव से समस्याएं निकल के बाहर आ सके और जो स्थान मतलब राज्य स्तर पर या केंद्र स्तर पर जो योजनाएं बनती हैं वह भी पहुंच सकें हर गांव के इलाके तक, जिससे कि गांव का विकास ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। तो इसीलिए उन्नीस सौ बानवे में आपका स्थानीय सरकार का जो आपका अवधारणा थी वह आई और इस तरीके से क्या हुआ, शक्ति का विभाजन हुआ। शक्ति का विभाजन कैसे हुआ कि राज्य ने कहा ठीक है, हम अपनी थोड़ी सी शक्तियाँ किसको दे देते हैं, गांव में दे देते हैं, प्रधान को दे देते हैं थोड़ी सी शक्तियाँ। अब प्रधान देख लेगा कि गांव की पाठशाला अच्छे से चल रही है या नहीं चल रही, उसके लिए कितने पैसे की ज़रूरत है, वो अपने पास से पैसे दे दे। तो राज्य ने क्या किया, अपनी कुछ शक्तियाँ नीचे यानी कि प्रधान की तरफ क्या की, ट्रांसफ़र की, तो या स्थानांतरित की, और इसी को ही क्या कहते हैं, विकेंद्रीकरण कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर एक परिवार है, सास है, बहू, सास है अभी, ठीक है ना, मतलब एक ही फैमिली है, बेटी की अभी शादी नहीं हुई है, अभी एक ही लेडी है जो सारा काम एक ही महिला देखती है। अब जैसे ही बहू आई तो उसने क्या कहा, भैया थोड़ी सी जिम्मेदारी किचन की तुम ले लो, बाहर का काम मैं देख लूँगी। तो इससे क्या हुआ, शक्ति का विभाजन हुआ। इसे हम क्या बोलते हैं, विकेंद्रीकरण बोलते हैं। शक्ति का हस्तांतरण हुआ, उन्होंने अपनी कुछ शक्तियां या अपने कुछ काम क्या किए, बहू को दे दिए, तो इसे बोलते हैं विकेंद्रीकरण। यह टर्म आप ध्यान रखिएगा, विकेंद्रीकरण। तो अब देखते हैं स्थानीय सरकारों का महत्व। पहला महत्व, अनेक समस्याओं का निपटारा स्थानीय स्तर पर ही बढ़िया ढंग से हो सकता है, क्योंकि लोगों को अपने इलाके की समस्याओं की बेहतर समझ होती है। आपके यहाँ पर अगर गांव है, आपको पता है भाई हमारे गांव में हर साल सूखा आता है, क्यों आता है कारण भी आपको पता होगा। राज्य में योगी जी जो बैठे हैं जहाँ पर लखनऊ में, उन्हें नहीं पता होगा ना कि जो भाई फलाना फलाना गांव है वहाँ पर सूखा क्यों आता है। आपको पता होगा वो तो कि हमारे यहाँ सूखा क्यों आता है। आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पर जो स्वास्थ्य की सेवाएं हैं वह बहुत ख़राब हैं।
उन्हें बेहतर करने की ज़रूरत है, उन्हें नहीं पता होगा। उन्हें तो कब पता चलेगा, जब आप अपने यहाँ से उनके पास में रिपोर्ट भेजोगे तब। तो बेहतर है कि अगर समस्या जहाँ पर है हम उसका निपटारा वहीं पर कर लें। जैसे दोस्तों में होता है, दो दोस्तों की लड़ाई हो जाती है, उन्हें पता है लड़ाई का कारण क्या है। अगर आप उसे लेकर के प्रिंसिपल के पास में जाते हैं या आप उसको लेकर के पेरेंट्स के पास में जाते हैं तो बात क्या होती है और बिगड़ जाती है कई बार। लेकिन दो दोस्त आपस में ही एक दूसरे से माफ़ी मांग के अगर उसे सॉल्व कर लेते हैं, हल कर लेते हैं, तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। तो स्थानीय जो समस्याएं थी उनके बारे में जानकारी भी स्थानीय लोगों को है, तो निपटारा भी वहीं पर जल्दी से हो सकता था। ठीक, क्योंकि ऐसा कहा जाता है जहाँ समस्या होती है समाधान भी वहीं कहीं होता है, बस हमें ढूंढने की देर होती है। ठीक है, तो वो लोग ढूंढ पाते हैं। लोगों की इस बात की भी, लोगों को इस बात की भी जानकारी होती है कि पैसा कहाँ खर्च किया जाए और चीज़ों का अधिक कुशलता से उपयोग किस तरह किया जा सकता है। जैसे आपको पता होगा कि आपके गांव में पहले किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है, भुखमरी सबसे नंबर एक पर वहाँ पर है या फिर सड़क पहले ज़रूरत है, आपको मालूम होगा ना। तो ये चीज़ राज्य में जो सरकार बैठी है उसे नहीं पता होगा। तो अगर आपको पता है कि हमारे यहाँ पहले भुखमरी दूर करनी ज़रूरी है, तो आप क्या करोगे, जो पैसा है उससे पहले लोगों को भोजन उपलब्ध कराओगे। लेकिन राज्य सरकार को तो ये चीज़ नहीं पता, वो क्या करेगी, पहले सड़क बनवा देगी, सड़क बनवा देगी, सारा पैसा सड़क पे लग जाएगा, इतने में लोग क्या होंगे, भुखमरी से मर जाएंगे। जब लोग ही नहीं होंगे तो सड़क का क्या मतलब, ठीक। तो इसी वजह से लोगों को इस बात की भी जानकारी होती है कि जो पैसा है वह कहाँ खर्च किया जाए, जिससे कि उसका बेहतर तरीके से क्या कर सकें, उपयोग कर सकें। तीसरा, स्थानीय स्तर पर लोगों को फैसलों की सीधे भागीदारी बनाना भी संभव हो जाता है। जब लोग इस चीज़ में क्या लेते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं, रुचि लेते हैं, भाई प्रधान है, अब पहले नहीं होते थे, अब प्रधान को क्या करना है, गांव में जो समस्याएं हैं उन्हें दूर करना है, तो उसके लिए प्रधान क्या करेगा, पढ़ेगा भी, पढ़ेगा जाकर के चार बार तहसील में जाएगा भी, जाएगा तो अधिकारियों से मिलेगा भी, जब अधिकारियों से मिलेगा तो उसके ज्ञान का क्या होगा, ज्ञान उसका बढ़ेगा, उस ज्ञान को वो अपने गांव के विकास में लगाएगा। अगर प्रधान ही ना होता तो ना तो प्रधान पढ़ता, ना प्रधान को देख करके कोई और पढ़ता, ना प्रधान तहसील में जाकर के लोगों से मिलता, अधिकारियों से मिलता, चीज़ों को जानने की कोशिश करता, तो क्या होता, विकास नहीं पहुंच पाता। अगर एक पढ़ा हुआ प्रधान गांव में बना है तो वो क्या करता है, सारे गांव का विकास कर देता है। वहाँ की महिलाओं को, अगर कोई महिला प्रधान है, वहाँ की महिलाओं को जागरूक करता है, तो उससे क्या होता है, विकास जल्दी आता है। तो इसीलिए लोकतांत्रिक भागीदारी की आदत पड़ती है। अब गांव में भी जब चुनाव होने हैं तो गांव के लोग भी अब इस चीज़ के लिए पूरी तरीके से जागरूक हैं कि हमें किसे वोट देना है, कौन हमारे लिए ज़्यादा विकास लेकर आ सकता है या हमारे लिए क्या चीज़ ज़्यादा महत्वपूर्ण है, शिक्षा या फिर शराब। वो भी जानते हैं इस बात को, पहले नहीं जानते थे। ठीक है, सड़क ज़्यादा ज़रूरी है या हमारे लिए स्वास्थ्य ज़्यादा ज़रूरी है, वह भी इन चीज़ों को अब समझने लगे हैं। ठीक, बच्चे को पढ़ाना हमारे लिए इस गांव के स्कूल में ज़रूरी है या हमें शहर जैसे अच्छे स्कूलों की ज़रूरत है, इन चीज़ों को अब वह भी समझने लगे। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि स्थानीय स्तर पर सरकार पहुंची, स्थानीय लोगों से पूछा गया कि भाई आप बताओ आपकी समस्याएं क्या हैं और उसके लिए नियम भी आप खुद ही बनाओ, तब ये सब संभव हो पाया। तो इस प्रकार स्थानीय सरकार की स्थापना स्वशासन के लिए लोकतांत्रिक सिद्धांत को वास्तविक बनाने का सबसे अच्छा तरीका है। और जो लोकतांत्रिक सरकार है वह तो ये कहती ही है कि जितनी ज़्यादा जन भागीदारी होगी उतना ही लोकतांत्रिक जो शासन है वह मजबूत होगा। तो इसलिए लोकतांत्र लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए भी स्थानीय स्तर पर शासन व्यवस्था लाना बहुत महत्वपूर्ण था। ठीक, समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। पूछा गया है भारत में संघीय व्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। संघीय व्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन पूछा गया है, एक एक करके देखेंगे। पहला पहला है दो स्तरीय शासन व्यवस्था। देख ली हमने, एक केंद्र स्तरीय है और एक राज्य स्तरीय है। दो स्तरीय शासन व्यवस्था है हमारे यहाँ पर। केंद्र सरकार नियम बनाती है, राज्य सरकार नियम बनाती है। दूसरा, शक्तियों का बंटवारा। शक्तियों का बंटवारा कैसे है हमारे यहाँ पर? एक हमारे यहाँ विधायिका होती है जो कि क्या बनाती है, नियम बनाती है, कानून बनाती है। जैसे राज्य स्तर पर विधानसभा और केंद्र स्तर पर संसद, दो हो गई, विधानसभा और संसद। इसके पास क्या काम है? इसके पास शक्ति है नियम बनाने की। दूसरी है कार्यपालिका। कार्यपालिका जो नियम विधायिका ने बनाए हैं इन्हें क्या करती है, लागू करती है। और तीसरी तीसरी क्या है हमारे पास में, न्यायपालिका। तीसरी है न्यायपालिका जो क्या करती है, नियमों, जो न्याय है उसकी व्यवस्था करती है। तो इस तरीके से एक तो शक्तियों का बंटवारा आपका क्षैतिज रूप से हुआ ये, ठीक है, लेकिन शक्तियों का बंटवारा ऊर्ध्वाधर रूप से भी है। केंद्र के पास में संघ सूची है नियम बनाने के लिए और राज्य के पास में राज्य सूची है नियम बनाने के लिए। तो इस तरीके से शक्तियों का बंटवारा न सिर्फ क्षैतिज रूप में है बल्कि ऊर्ध्वाधर रूप में भी शक्तियों का बंटवारा हमारे संविधान में है, हमारी व्यवस्था में दिया गया है। नेक्स्ट, कठोर संविधान। हमारा संविधान कैसा है? कठोर है। कठोर का मतलब ये है कि उसमें अगर कोई भी परिवर्तन करना है, ठीक, परिवर्तन करना है तो परिवर्तन के लिए राज्य और केंद्र दोनों की अनुमति की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं है कि केंद्र अपने फैसले राज्य पर थोपे और कुछ भी परिवर्तन कर दे। अगर संविधान के किसी भी अनुच्छेद में परिवर्तन करना होगा तो केंद्र और राज्य दोनों की ही सहमति से परिवर्तन हो सकेगा, ठीक है। तीसरी, शक्तिशाली न्यायपालिका। हमारे यहाँ जो न्यायपालिका है, सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय, क्यों कहते हैं उसे सर्वोच्च न्यायालय? क्योंकि उसके दिए गए जो नियम हैं या उसने जो भी अपने वर्डिक्ट दिए, फैसले दिए, वो सब पर लागू होते हैं, उनको कोई भी ब्रीच नहीं कर सकता। उसके बाद वित्तीय स्वायत्तता। वित्तीय स्वायत्तता, राज्य के अपना वित्त है, केंद्र का अपना वित्त है। केंद्र अपने पैसे अपनी योजनाओं पे खर्च करता है, राज्य अपने पैसे अपनी योजनाओं पे खर्च करता है, ठीक। नेक्स्ट, एकीकृत न्यायपालिका। एकीकृत न्यायपालिका है यानी एक ही न्यायपालिका है। उसके बाद राज्यों के अपने संविधान नहीं है। राज्य जो हैं वो किसका संविधान मानते हैं? केंद्र का, या फिर एक ही जो संविधान बनाए हैं उसमें ही राज्य के लिए भी प्रावधान कर दिए और उसी में ही केंद्र के लिए भी प्रावधान कर दिए गए हैं। राज्यों के अलग संविधान अपने नहीं हैं, जैसे बहुत से देशों में होते हैं। उसके बाद केंद्रीकृत संघवाद। केंद्रीकृत संघवाद का मतलब है कि हमारे यहाँ पर केंद्र ज़्यादा शक्तिशाली है राज्य की अपेक्षा। राज्य और केंद्र के बीच में हालांकि शक्तियों का बंटवारा है, किंतु फिर भी समवर्ती सूची की बात करें या अवशिष्ट विषयों की बात करें तब हम ये पाते हैं कि केंद्र को ज़्यादा शक्तिशाली, ज़्यादा महत्वपूर्ण बनाया गया है राज्य के ऊपर। तो भारत की संघीय जो शासन व्यवस्था है ये उसके कुछ आपके कह सकते हैं कि चरित्र हैं, जिसमें हम कहते हैं शक्तियों का बंटवारा है, कठोर संविधान है, वित्तीय स्वायत्तता है। तो ये सब आपके किसके चरित्र हैं या किसके गुण हैं? ये आपके भारतीय संविधान या भारतीय जो संघवाद है उसके ये गुण हैं। ठीक, चलो आगे चलें। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का हमें वर्णन करना है। तो देखिए, मैं पहले आपको बता चुकी हूँ पंचायती राज व्यवस्था क्या है, तीन स्तर में है। हम देखते हैं, एक तो ग्रामीण स्तर पर है, क्या होते हैं, सरपंच या प्रधान होते हैं। उसके बाद फिर एक स्तर आता है हमारा पंचायत समिति, जो हमारी तहसील वाली स्थिति होती है, ब्लॉक लेवल पर वो होते हैं हमारे। उसके बाद जिला परिषद होती है, जो आपके जिला अध्यक्ष होते हैं वो आते हैं। तो इस तरीके से जो पंचायती राज व्यवस्था है भारत में, वह तीन स्तरों में विभाजित है। एक तो गांव में प्रधान, उसके बाद फिर आपका जो ब्लॉक लेवल है, तहसील लेवल है, तहसील स्तर पर पंचायत समिति, और तीसरे नंबर पे जिला परिषद जो आपकी डिस्ट्रिक्ट में काम करती है या जिला में काम करती है। तो भारत की जो पंचायती राज व्यवस्था है वह किस तरीके से डिवाइड है, किस तरीके से विभाजित है, तो देखिए गांव के स्तर का जो आपका स्थानीय शासन है उसे ही हम कहते हैं पंचायती राज। तीन स्तरीय है, पहला ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति, फिर जिला परिषद। तो इस तरीके से तीन में वर्गीकृत है। सबके अपने अलग-अलग काम हैं, सबके अलग-अलग विषय हैं जिन पर वो लोग नियम बनाते हैं। ठीक, चलिए यहाँ पर आज का ये जो हमारा अध्याय है ये समाप्त होता है और जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न थे वो हमने देखे। मुझे उम्मीद है कि कुछ जो मुख्य चीज़ें, मुख्य जो बातें थीं, इतने कम समय में मैं आप लोगों को बता पाई। आप लोग निरंतर प्रयास करते रहिए और इनको लिख लिख कर कम से कम Vidya Question Bank से जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं, जो भी प्रश्न दिए गए हैं, आप उन्हें लिख लिख कर देखते रहिए। ठीक, थैंक यू सो मच.